आजहर छेत्र में नवीन प्रोध्योगिकियों की मांग बढ़ रही है। इस मांग को पारंपरिक शैक्षणिक कारिक्रमों द्वरा पूरा किया जाना मुश्किल है। इसी को देखते हुए भारतिय संस्थानों के कारिक्रमों में बदलाव और नवीन कारिक्रमों पर जोर दिया जा रहा है। हाल ही में भारतिय प्रोध्योगिकी संस्थान डोड़की ने भी साथ नए शैक्षणिक कारिक्रमों की शुरुवात की है। यह कारेक्रम डेटा साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में विशेशग्यता के साथ इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, अर्थ शास्त्र और प्रबंधन के चुनिंदा छेत्रों में पेशेवरों और विद्ध्यार्थियों को भविश्य के नए आयाम उपलब्ध क पूरा करते हैं, इन्हें कई सतरों पर सलाकार समीतियों और विशेशग्यों के साथ गहन विचार विमर्ष के बाद विक्सित किया गया है इन कारक्रमों की लॉजिस्टिक्स जरूरत पूरी करने के लिए हमने एक नया डिजाइन विभाग बनाया और डेटा साइंस में कृत्रिम बुध्यमता के लिए एक नया केंद्र निर्मित किया शेक्षणिक सत्र 2021 22 से शुरू किये जा रहे इन कारक्रमों में छे पराइसना तक डिग्री कारक्रम और एक पांच वर्षिये एकी करत कारक्रम तयार किये गए है इनमें Center for Artificial Intelligence Data Science के अंतरगत M.Tech Artificial Intelligence और M.Tech Data Science डिजाइन विभाग के तहट और द्योगिक डिजाइन में Masters और Masters in Innovation Management प्रस्तावित International Center for Damps द्वारा समन्वित M.Tech बांध सुरक्षा एवं पुनर्वास इसके अलावा Electronics एवं Communication Engineering विभाग के तहट उद्योग के कामकाजी पेशेवरों के लिए Online M.Tech, Micro Electronics and VLSI और मानविकी एवं सामाजिक विज्ञान विभाग के अंतरगत पांच वर्षिये एकी करत कारिक्रम MS अर्थशास्त्र शामिल हैं इन कारिक्रमों का उद्येश नए और उभरते हुए छेत्रों में गुलवत्ता पूर्ण शिक्षा उपलग्ध कराना है जो आज ज्यादा प्रासंगिक बनते जा रहे हैं आज जिस तेजी से पूरी दुनिया में प्रोध्योगिकियों में परिवर्तन हो रहा है नवाचारों ने सामाजिक और और अध्योगिक धाचे को बदला है उसके चलते नए छेत्रों का विस्तार हुआ है अवसर बढ़े हैं IIT रूरकी के ये साथ ने कारिक्रम इसी दिशा में मानव संसाधन का विकास कर न सिर्फ रोजगार के नए अवसर प्रदान करेंगे बलकी आत्म निर्भर भारत निर्माण और मेकिन इंडिया जैसे महत्वकांशी अभ्यानों में भी सहाएक साबित होंगे